हेलो दोस्तों and welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं Renzu multi character script as well as Renzu spawn script हमारे QBCore सर्वर में। एंड ये वीडियो रहेगी दो पार्ट्स में डिवाइड, because first part में मैं आपको दिखाऊंगा सिर्फ मल्टी कैरेक्टर एंड इसके बाद आपको दिखाऊंगा मैं स्पॉन, एंड इसके अलावा मैं इन दोनों को इकट्ठे भी आपको दिखा दूंगा इसी वीडियो में। सो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट पार्ट से, जहाँ पर मैं आपको इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ मल्टी कैरेक्टर स्क्रिप्ट हमारे सर्वर में। सो आपको आ जाना है इस लिंक पर एंड आपको इसको डाउनलोड कर लेना है सबसे पहले। एंड ये स्क्रिप्ट QBCore को भी सपोर्ट करती है as well as ESX को भी सपोर्ट करती है। बस इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ सिर्फ QBCore। ESX के लिए मैं एक अलग से वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। सो यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है मेरी स्क्रिप्ट एंड मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ हमारे सर्वर में। सो आपको आ जाना है रिसोर्सेज में एंड इसके बाद आपको आना है QBCore folder में। क्यूबी में आने के बाद आपको आ जाना है इधर एंड इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है कुछ ऐसे। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसको करना है रीनेम एंड यहाँ से मेन हटा देना है। आपको इसको ओपन करना है एंड इसके बाद आपको कॉन्फिग लुआ फाइल पे आ जाना है। यहाँ पे आपको इसके सारे कस्टमाइजेशंस दिख जाएंगे जो आप अपने एंड से कर सकते हो, बट बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करने because ये ऑटोमेटिकली आपका कोर वगैरह सिलेक्ट कर लेता है। सो आपको यहाँ पे कुछ भी मेनली चेंज नहीं करना, बस मैं आपको एक दो चीज़ें करके दिखाने वाला हूँ। सो सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं हम स्पॉन रिसोर्स पे। सो मैं इसका स्पॉन रिसोर्स अभी यूज़ नहीं कर रहा, सो मैं इसको कर देता हूँ फॉल्स, जिससे हमारा जो क्यूबी Spawn है वो इसके साथ परफेक्टली वर्क करेगा। इसके बाद आपको आपको इसकी इंट्रो वगैरह चेंज करनी है वो आप यहाँ से कर सकते हो एंड कॉन्फिग कैम को आप ट्रू रहने देना because starting में कैमरा एंगल्स आते हैं, बड़े अच्छे अच्छे कैमरा एंगल्स होते हैं, सो वो बड़ा अच्छा लगता है स्टार्टिंग में। अब हम आगे चलते हैं एंड यहाँ पे आ गया कॉन्फिग डिलीट। अब can delete इसमें क्या होगा कि अगर आपके प्लेयर्स को आपको चाहिए कि वो अपना कैरेक्टर डिलीट कर पाएँ, सो आप इसको ट्रू रहने देना, वरना आप इसको फॉल्स कर देना, डिलीट बटन हट जाएगा। इसके बाद आ जाते हैं स्लॉट्स, तो आपको कितने स्लॉट्स रखने हैं अपने मल्टी कैरेक्टर में वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। सो मैं इसको कर देता हूँ फाइव, इसको मैंने यहाँ पे सेव कर दिया है। एंड आप जैसे ही नीचे आते हो आपको बाकी सारी चीज़ें दिख जाती है। एंड जैसे मैंने आपको बताया ये ESX को भी सपोर्ट करते हैं तो उसका भी थोड़ा बहुत यहाँ पे कोड दिया हुआ है। एंड नीचे आते आते आपको यहाँ पे एनिमेशंस दिख जाएंगी because ये एनिमेशंस को भी सपोर्ट करता है। आगे आने के बाद आपको इसकी स्किन मेन्यूज दिख जाएगी। सो आप जो सी स्किन मेन्यू यूज़ कर सक, करते हो आप उसके एक्सपोर्ट्स यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। एंड बाय डिफॉल्ट यहाँ पे क्यूबी क्लोथिंग भी है, ESX skin भी है एंड बाकी सब भी है, जैसे इलेनियम अपीयरेंस एंड FiveM appearance भी यहाँ पे है। एंड ये ऑटोमेटिकली चूज कर लेगा जो सा आप रिसोर्स यूज़ कर रहे हो। एंड आगे आने के बाद आपको ज़्यादा कुछ चेंज नहीं करना, यही थी हमारी कॉन्फिग लुआ वाली फाइल में चेंजेस। अब मैं इसको कर देता हूँ क्लोज एंड इसके अंदर जैसे ही आप लोड करते हो यहाँ पे आपको एक लोगो दिखता है, वो लोगो आप मैनुअली चेंज भी कर सकते हो। आपको आना है वेब में एंड यहाँ पे आपको एक लोगो डॉट PNG file दिख रही है, ये लोगो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो एंड यहाँ पे आप अपनी इमेज लगा सकते हो। सो ये भी आप कर सकते हो कस्टमाइजेशन। एंड यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन वाला पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है। बस आपको क्या करना है, आपको पुरानी मल्टी कैरेक्टर स्क्रिप्ट डिलीट कर देनी है। सो यहाँ पे क्यूबी में यूज़ करते हैं हम क्यूबी मल्टी कैरेक्टर, सो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। एंड यहाँ पे हमारा सारा काम हो चुका है। सो अब मैं स्टार्ट करता हूँ अपने सर्वर को एंड मैं आपको मिलता हूँ अपने सर्वर के अंदर जाके।
सो, यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है हमारी मल्टी कैरेक्टर स्क्रिप्ट एंड मैं जो आपको कैमरा एंगल्स कह रहा था वो कुछ ऐसे दिखते हैं। एंड यहाँ पे आपको जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आप ये इमेज चेंज कर सकते हो सो आपको बस उस फाइल में चेंज करना है एंड ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे C F X dot R E five M वाला आपको लोगो दिखता है एंड इसको भी आप चेंज कर सकते हो इसकी एच टी एम एल file में जाके। वहाँ पर इस इमेज का लिंक दिया हुआ है, आप इसको अपनी इमेज से चेंज कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने फाइव कैरेक्टर सेलेक्ट कर रखे थे एंड ये सारे वो कैरेक्टर्स हैं। इधर मैंने सिर्फ पहला कैरेक्टर अपने सर्वर में पहले से बना रखा है सो वो आपको यहाँ पे कुछ ऐसे दिख जाएगा। एंड ये स्टार्टिंग में कुछ एनिमेशंस भी करेगा। एंड जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करते हो आप इसको चूज़ कर सकते हो या फिर आप इस कैरेक्टर को डिलीट कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसको चूज़ करता हूँ एंड यहाँ पे जैसे ही मैंने इसको चूज़ किया यहाँ पे हमारी क्यूबी Spawn वाली स्क्रिप्ट ट्रिगर हो गई एंड वो अपना काम कर रही है यहाँ पे। सो मैं इसको यहाँ पे लास्ट लोकेशन पे स्पॉन कर लेता हूँ। सो ये था दोस्तों प्रोसेस हमारे एग्जिस्टिंग कैरेक्टर का। सो अगर आपको बनाना होगा कोई नया कैरेक्टर, सो आपको मैं वो भी एक बार ही दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ रीलॉग एंड वापस से मैं यहाँ पे कैरेक्टर सिलेक्शन पे आ जाऊँगा एंड यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा अब एक नया कैरेक्टर। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ सेकंड स्लॉट जो होगा एक एम्प्टी स्लॉट एंड यहाँ पे मैं अपने कैरेक्टर का नेम लिख देता हूँ युवराज। लास्ट नेम में मैं कुछ भी लिख देता हूँ टेस्ट, मेल, और बाकी सब में zero one zero one two thousand, nationality हम कुछ भी सिलेक्ट कर लेंगे एंड ये भी टेस्ट और एंटर। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूंगा यहाँ पे हमारी क्यूबी Spawn वाली स्क्रिप्ट ट्रिगर हो जाएगी एंड वो मेरे को बोलेगी अपना अपार्टमेंट चूज़ करो। तो मैं यहाँ पे ये वाला अपार्टमेंट चूज़ करता हूँ एंड यहाँ पे मैं सीधा अपने अपार्टमेंट के अंदर स्पॉन हो जाऊँगा। इसके बाद मेरी क्यूबी क्लोथिंग वाली स्क्रिप्ट ट्रिगर होगी एंड वहाँ से मेरे को अपना कैरेक्टर कस्टमाइज़ करना पड़ेगा, जो आ, आ गई हमारे पास ये मेन्यू। एंड यहाँ से मैं मेरे को जो भी चेंजेस करने हैं वो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मेरे को पैंट चेंज करनी है एंड यहाँ पे मैं शूज़ कर लेता हूँ और इसके अलावा जैकेट्स कुछ ये वाली, एंड मैं इसको कर देता हूँ कंफर्म और यहाँ से मैं अपने अपार्टमेंट से बाहर आ जाता हूँ। एंड मैं यहाँ पे आपको एक बार फिर से रीलॉग करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं करता हूँ रीलॉग एंड अब आपको यहाँ पे दो कैरेक्टर्स दिखेंगे because मैंने सेकंड कैरेक्टर अभी अभी क्रिएट किया है एंड यहाँ पे उसकी जॉब भी दिखती है। सो मैं इसको फिर से यहाँ पे चूज़ कर लेता हूँ लास्ट लोकेशन।
और यहाँ पे मेरा कैरेक्टर Spawn हो चुका है। आप देख सकते हो बड़ा इजी था इसका इंस्टॉलेशन। सो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है हमारा फर्स्ट पार्ट एंड अब हम चलते हैं हमारे सेकंड पार्ट पे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting, जो है FiveM official hosting partner, and इनके हेल्प से आप अपना FiveM Server होस्ट कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, अब हम डाउनलोड और इंस्टॉल करते हैं Renzu Spawn Script. सो इसको डाउनलोड करने के लिए आपको वापस यहीं पे आना है एंड यहाँ पे डाउनलोड जिप पे क्लिक कर देना है। एंड मैंने इसको अलग से क्यों दिखाया, because इसका एक मेन रीज़न है, ये हमारे अपार्टमेंट और हाउसेस को सपोर्ट नहीं करता। सो, यहाँ पे आपको जो डिफ़ॉल्ट लोकेशंस दी हुई है आप यहीं पे Spawn कर सकते हो एंड आप इनको यहीं से कॉन्फिग से सेट कर सकते हो। तो इसीलिए मैंने इसको एक बार अलग से करके दिखाया है। सो, यहाँ पे आपको जैसे ही डाउनलोड हो जाए आपको इसको एक्सट्रैक्ट कर देना अपने क्यूबी वाले फोल्डर में। यहाँ पे मैं आ गया हूँ क्यूबी में एंड इसको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद इसको आपको रीनेम करना है कुछ ऐसे एंड इसके बाद आपको इसकी कॉन्फ़िग फाइल में आ जाना है। कॉन्फ़िग फाइल में अगर आपको कोई न्यू लोकेशन ऐड करनी है तो वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो एंड उसकी इमेज भी आपको अपलोड करनी पड़ेगी, वो आपको वेब वाले फोल्डर में आके इमेजेस में पेस्ट करनी पड़ेगी एंड यहीं पे आपको ये वाली इमेज दिखेगी जैसे आपको नीचे प्रीव्यू में दिख रही है। अगर आपने इतना कर लिया तो अब आपको आना है अपने Renzu Multicharacter में एंड यहाँ पे आपको Spawn सिलेक्टर को इनेबल कर देना है अब, because हमने इसी का ही Spawn सिलेक्टर अब ऐड किया है। सो मैं इसको कर देता हूँ ट्रू, इसको कर देता हूँ मैं सेव एंड इसके बाद हमें डिफ़ॉल्ट Spawn वाली स्क्रिप्ट को डिसेबल या फिर डिलीट कर देना है। सो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ और हमारा इंस्टॉलेशन का काम कंप्लीट हो चुका है। सो अब मैं आता हूँ अपने सर्वर में एंड आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ ये स्क्रिप्ट भी। सो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने सर्वर के अंदर एंड ये आ गई हमारी Multicharacter Script एंड इसके बाद मैं करता हूँ अपने कैरेक्टर को Spawn. सो मैंने अपना फर्स्ट कैरेक्टर सेलेक्ट कर लिया एंड मैं यहाँ पे इसको करता हूँ चूज़ और अब मेरे को आ जाएगा यहाँ पे Spawn करने का ऑप्शन एंड ये है हमारी न्यू Spawn Script. सो आपको इसको जहाँ Spawn करना है आप यहाँ पे कर सकते हो। इसके अलावा आप इसको लास्ट लोकेशन पे भी Spawn कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे पिल बॉक्स के बाहर Spawn हो जाता हूँ। सो ऐसा इसका कुछ एनिमेशन और मैं यहाँ पे Spawn हो चुका हूँ। सो ये तो था आपके एग्जिस्टिंग कैरेक्टर के साथ, बट अगर आप न्यू कैरेक्टर क्रिएट करते हो तो क्या होता है आपके साथ, मैं आपको वो भी एक बार ही दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं करता हूँ रीलॉग और अब मैं क्रिएट करूँगा एक न्यू कैरेक्टर एक खाली स्लॉट में। से आ गया एम्प्टी स्लॉट एंड यहाँ पे मैं क्रिएट कर देता हूँ char test three male zero one zero one two thousand, nationality हम कोई भी कर लेंगे एंड एंटर। सो यहाँ पे ट्रिगर हो चुका है हमारी Spawn वाली स्क्रिप्ट एंड आपको बस सिलेक्ट करना है कि आपको Spawn कहाँ पे करना है। सो यहाँ पे मैं लीजन्स के स्क्वायर पे Spawn हो जाता हूँ।
और अब ट्रिगर हुई हमारी क्यूबी क्लोथिंग स्क्रिप्ट एंड यहाँ से मैं अपने करेक्टर को कस्टमाइज़ करूँगा अपने हिसाब से। सो, मैं यहाँ पे इसको फॉर एग्जांपल इसके जैकेट्स चेंज कर देता हूँ, बाकी आप अपने हिसाब से जैसे बनाना है आप अपना कैरेक्टर बना सकते हो। ऐसा कुछ भी यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ एंड इसको मैं कर देता हूँ कंफर्म एंड यहाँ पे हमारा सारा काम हो चुका है एंड ये स्क्रिप्ट अपना अच्छे से वर्क कर रही है। सो ये थी दोस्तों स्क्रिप्ट हमारी multi character as well as spawn script. आपको कैसी लगी हो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना एंड आपके पास अगर कोई और सजेशन हो सो आप वो भी मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना। मैं सारे सजेशन नोट कर रहा हूँ एंड मैं धीरे धीरे इन सबको इंप्लीमेंट एंड इन सब पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM Server इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।